हेलो दोस्तों आज हम आपको कुर्ते की कटिंग करना सिखाएंगे यह देखिए हमने इस कपड़े को डबल कर लिया है और अब इसमें हमने फोर फोल्ड कर लिये हैं यह देखिए यह देखिए हमारे यह फोर फोल्ड हो चुके हैं कि इसको ऐसे फोल्ड करेंगे हम इसकी लंबाई 45 इंच लेंगे इसमें स्लाइब मार्जन रखते हुए और 40 इंच रहेंगे नीचे तुर्पाई भी चाहिए अपने हिशाब से लंबाई कर सकते हैं इसकी जितना चाहें इसका तीरह हम छे इंच लेंगे कि अगया और इसका आघाल के लंबाई भी हम छे इंच लेंगे इस ब्याइक का निसान लगा रहे है एक इंच और इसको आधा इंच अंदर की साइड करते हुए यह फिरंट का निशान रहेगा इस पर हम गुलाई दे देंगे इसे बिगार करना दोस्तों यह देखिए यह हमारी बैक और यह फिरंट देखिए अब हमारी यहां पर चैस्ट है ग्यारा इंच लेंगे देखिए चोह वाली इंच को चौथा हिस्टा और यह देखिए यह 4 इंच पर हमने वह लगाया है लिगा है यहां पर हमारी कमर है तोरी कमर का लगा दा दां support यह हिप लगाएंगे लिखिए और यहां पर हमारी हिप भी 11 इंच है कि यह देखे हैं कि कमर को और यह उपर चैस्ट से इसको एक इंच कम लेते हैं कमर से तो देखें इस पर करने से लगा लेंगे यह हमारी कम चैस्ट होगी 11 इंच हिप हो गई 10 इंच जोरी 11 इंच और यह कमर होगे हम दस इंच यहां से कंद्ध्य टिरहाई 5 10 इंच निचे और इसके नीचे हम कटिंग करेंगे तक हैं। और इसमें स्लाई मार्जन रखते हुए हम यहां पर आर महूल में स्लाई मार्जन नहीं रखते हैं हम नीचे फिटिंग में स्लाई मार्जन रख लेंगे यह देखें यह देखें यह देखें यह दो इंच इसलाई मारजन रख लेंगे यह देखें जाँ जाँ पर हम निसान लगा थे हम चोटे-चोटे कट लगा देंगे ताकि हमारे पल्ले एक जैसे रहें यह देखें हमारी कटिंग हो चुकी है यह देखें हमारे दो पल्ले हैं अब हम फ्रेंट वाले को लेंगे एक पल्ले को लेंगे और इसमें फ्रेंट का निसान लगाता है उसकी कटिंग कर देंगे कि यह देखें यह हमारे फ्रेंट का हो चुका है अब इसमें फ्रेंट का गला काटेंगे तो हमने गाई लंबा इसकी लिए 6 इंच नीचे से 4,5 इंच और उपर से 3 इंच इसकी गुलाई करके काट देंगे इसे आप गले को अपने एकॉर्टिंग रख सकते हैं आप छोटा कि यह देखें हमारे फ्रेंट का लेकी काटिंग हो चुकी है और हम वैक का यह हमने उपर से 3 इंच लिए जितना फ्रेंट लिया था और वैक की लंबाई लेंगे 5 इंच तो यहां से नीचे से भी दाइंच लेंगे और इसकी गुलाई करते हुए काट देंगे करें हमारे दौनों गली कट चुके हैं अब देखे हम इसमें सीलिफ की काटें गे तो हमारे कपड़ा कमता हम यहां पर जोड लगाएंगे वैसरा इसको फूर्फोल्ड कर लिया है है यहां पर हम बाद में कपड़ा डाल देंगे श्याइंच का तो यह देखे हम लंबाई ल जाएगी 11 इंच और यहां से फिटिंग लेंगे 7 इंच आप अपने अग ओल्टिंग कर सकते हैं तो देखें कि देखें कि इसको ऐसे सेब देते हुए कटिंग कर लेंगे सिलाई मार्जन रखते हुए देखें यह हमारी बैक और यह आगे फिरंट इसमें हमने कुर्टे की तरह ही गुलाई देंगे देखें अब देखें हम इस पैसे गला काटकर ऐसे इस पर रखकर इस पर सिलाई लगा लेंगे हम यह देखें देखें हमारे सिलाई लग चुकी है यहां पर चोटे चोटे कट लगा कर इस गले को अंदर फोल्ड करेंगे तो देखें हमने पल्ल सेधा रखा तो गले ओपट सीधी साइड रखे उल्टी साइड आएगा यह देखें कि अंदर फोल्ड करके इस पर हम चलाई लगा देंगे और इसको यसे मोड़के उपर से तुर्पाई कर देंगे हमार गला रेडी हो चुका है देखिए हम दूसरा प्ला रेडी हो इसको ऐसे रखेंगे देखिए गले को बाहर निकालते हुए दौनों को कि पांने मुड़े पर कि बिस लिखे पर नाएं के अधिक हैं यहां पर देंगे दिन यहां हमारेшा तरह को इसको गले को अनदर फोल्ड हैю कि देखिए एक मिलते हुए दोनों साइड एक ही और एक ही है आगे इसको फोल्ड करते हुए इसमें आगे सिलाई लगा देंगे आप चाहें तुर्पाई भी कर सकते हैं वाजू को आरम हूल सारे नोइन चाह रहा था आप कुर्टे से नाप सकते हैं लिए तो देखे इसमें कुर्ते को सीधा रखेंगे और बाजू को भी इसके ऊपर सीधा रखेंगे अपर जोड़ रहे हैं इसको गले से पल्ट के गले में अंदर को निकाल के यहां से ऐसे लगाएंगे देखिए बीच वीच हमने कट लगाए था वाजू में और उपर मुड़े पर रखते हुए इसको जोइंट कर देंगे चल देखिए हम दोनों पल्लों पर से लगाते हैं यह देखिए हमारे दोन फोल्ड करते हुए एक वार ऐसे इसी देखिए करते हुए इस पर सिलाई लगा के तुर्पाई कर लेंगे तो गाइच हमारा कुर्ता रेड़ी है तो थैंक यू